दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सबका हमारे चैनल में और आज हम बात करेंगे निफ्टी और बैंक निफ्टी के बारे में, कुछ स्टॉक्स के बारे में जहां पे आप इन्वेस्ट कर सकते हो, कुछ लेवल्स के बारे में जो हम ऑप्शन बायर्स के लिए लेके आते हैं। और ये जो चार्ट आप देख रहे हैं ये वीकली चार्ट है, तो उस तरह का जो स्टॉक है, उस तरह के जो लेवल्स है वो मैंने शेयर किए थे पिछले वीडियो में। लेकिन सबसे पहले दोस्तों उन सभी लोगों को कॉन्ग्रेचुलेशन जिन लोगों ने सही टाइम पे अदानी को बाय किया था, क्योंकि ये जो लिस्ट आप देख रहे हैं ये मेरे पिछले वीडियो की है और ये स्टॉक्स मैंने आपको दिए थे पिछले वीक में। लेकिन कुछ स्टॉक्स मैंने ऐसे भी दिए थे टेलीग्राम के हमारे इन्वेस्टमेंट के ग्रुप में, और वहाँ पे मैंने अदानी दिया था दो तारीख को, दो फरवरी को, अदानी पोर्ट 468 पे और अदानी एंटरप्राइज 1670 पे। अब दोस्तों अगले ही दिन ये जो स्टॉक है अदानी पोर्ट का, इसने 10 परसेंट दे दिए, लेकिन उसके बाद यहाँ से एग्जैक्टली यहाँ से अदानी ने एक टेम्प्रेरी बॉटम बनाया और वहाँ से ये जो अपसाइड आई है ये मुझे लगता है 2100 या 2200 तक चली गई थी। अब दोस्तों मेरा सिंपल कहना ये था, सिंपल फंडा उस वक्त ये था कि ये अदानी के जो स्टॉक्स है उनमें 50, 60, 70 परसेंट तक का फॉल भी 2008 से लेके अभी तक 3-4 बार आ चुका है। ये मैंने आपको चार्ट पे भी दिखाया था। दूसरा मेरा लॉजिक ये था जो मैंने सही लेवल पकड़ा है और इस तरह का लेवल पकड़ा कि वहाँ से एग्जैक्टली वहीं से आपने एक बाउंस आते हुए देखा। अदानी पोर्ट 460, 470 के जोन से 600 तक चला गया। वो इसके लिए चला गया क्योंकि मैंने आपको एक्सप्लेन किया था कि मेरा लॉजिक क्या है। मैंने हवा में बात नहीं की थी दोस्तों बाकी लोगों की तरह कि अदानी बाय कर लो, अच्छा स्टॉक है, फंडामेंटल बहुत वैल्यूएशन ज़्यादा है लेकिन बिजनेस में कोई खराबी नहीं है वगैरह वगैरह। जो चार्ट ने मुझे बताया वही मैंने आपको दिखाया और वहीं से हमने बाय किया। अब दोस्तों मेरा ये मानना था कि ये जो जब भी कोई अपसाइड आती है 300-400 पॉइंट हो जाते, उसके बाद रिवाइज टारगेट आने शुरू होते और एग्जैक्टली यही हुआ। सी एल एस ए ने उसके बाद थोड़ा सा एक रिवाइज टारगेट दे दिया और जैसे ही इन्होंने रिवाइज टारगेट दे दिया वहीं से अदानी का स्टॉक 2200 से फिर से 1800 और 1900 पे आ गया। तो ये जो चीज़ें हैं दोस्तों ये ट्रैप करने के लिए होती है। एंड I really wonder कि ये क्या लॉजिक है इनका इसके पीछे, क्योंकि जब जहाँ पे इनको पकड़ना था वहाँ पे इन्होंने नहीं पकड़ा। और इतनी बड़ी रेटिंग एजेंसीज होती है या फिर बाकी सारी जो ब्रोकर हाउसेस होते वो कभी ये नहीं बोलेंगे आपको कि लोअर प्राइस पे बाय करो, क्योंकि वरना फिर ऑपरेटर्स बाय नहीं कर पाएंगे। तो ये चीज़ जो है ये मैंने यहाँ पे दिया था। अब दोस्तों आपको इस ग्रुप में ज्वाइन होना है तो वो एक कॉम्प्लीमेंट्री सर्विस है जो हम ट्रेडिंग के लिए देते। सिर्फ और सिर्फ अगर वन टाइम आप 3 मंथ के लिए सब्सक्रिप्शन लेते तो आपको लाइफ टाइम ऐसे ही इन्वेस्टमेंट ग्रुप में ऐड किया जाएगा। उसके अलावा दोस्तों मैंने इनको एक और स्टॉक दिया है जिसमें बहुत ही बड़ा पोल एंड फ्लैग का पैटर्न है जो ऑलरेडी 30 पॉइंट भाग चुका है, लेकिन अभी भी उसमें अपसाइड बहुत ज़्यादा है। वो एक स्टॉक मैं आपके सामने आज रखने वाला हूँ। और दूसरा स्टॉक मैंने इनको ये दिया हुआ है इन्वेस्टमेंट के ग्रुप में, हमारे इस ग्रुप में मैंने अभी के लिए जो दिया हुआ है उसमें मल्टी ईयर का ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट है।
और वो 2005 से लेके अभी तक अगर हम ट्रेंड लाइन ड्रॉ करेंगे तो उसमें वो ब्रेकआउट है। तो इस तरह का जो ब्रेकआउट है दोस्तों, मुझे लगता है उसमें जो टारगेट है वो एटलीस्ट 50 टू 60 परसेंट रहेंगे। ये अभी भी उसी प्राइस के आसपास है, मौका आपके पास अभी भी है और ये one of the blue chip stock है। तो उन सारे स्टॉक्स की बात करेंगे। उसके अलावा दोस्तों अगर आपको ज्वाइन होना है तो आप अभी भी ज्वाइन कर सकते हैं। अदरवाइज जो हमारा Telegram channel है उसका परफॉर्मेंस भी आप देख सकते हैं, जो मैं हर दिन यहाँ पे डालता हूँ। और अगर आप देखोगे तो मैंने एक लिखा हुआ है कि डिस्क्रिपेंसी अगर आपको मिला इस परफॉर्मेंस में ज्वाइन होने के बाद, तो जो हमारा एक साल का चार्जेस है उसके दस गुना मैं आपको चार्जेस दे दूंगा। तो ये नौबत तो कभी आई नहीं, क्योंकि हम इस तरह का कोई मैसेज नहीं डालते गलत, लेकिन परफॉर्मेंस का जो मैसेज है वो हर दिन आपके सामने रहेगा। It will be easy to जज एंड एनालाइज the channel. और बाकी जो प्रॉफिट के स्क्रीनशॉट है, कॉल है, उनके सारे अपडेट है, वो सब कुछ हम यहाँ पे डालते हैं। कुछ चार्ट मैंने यहाँ पे पहले भी डाले थे, अगर आप देखोगे मैंने लेवल्स भी डाले थे और मैंने कहा था कि अगर वो लेवल ब्रेक होता है तो आपको मोमेंटम मिलेगा, वहाँ पे आपको सी या पी बाय करना है। ये डेली का आपको अपडेट दिखेगा। ये अगर आप देखेंगे, ये देखिए, तो 15 मिनट में अगर कहीं पे आपको ये ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन देता है तो आपको मोमेंटम मिलेगा। तो उस तरह के चार्ट मैं डालता हूँ ऑलमोस्ट एवरी डे। चलिए आज बात करते हैं सबसे पहले हम निफ्टी और बैंक निफ्टी के बारे में, उसके बाद हम बात करेंगे यहाँ पे बाकी स्टॉक्स के बारे में जिनके बारे में आज मैं बात करने वाला हूँ। अदानी की अगर मैं बात करूँ तो अभी ऑलरेडी हमने उसमें प्रॉफिट बुक किया था और मैंने ये भी कहा था कि पाँच परसेंट से ज़्यादा आपको उसमें प्रॉफिट नहीं देना है, वो वहाँ सॉरी उसमें आपको इन्वेस्ट नहीं करना है। तो अगर आप उतना इन्वेस्ट नहीं करोगे तो आपका जो रिस्क है वो कम रहेगा, तो वो बेटर रहेगा। अभी के लिए अगर आपको बाय करना है लॉन्ग टर्म के लिए, और मान लीजिए आपने प्रॉफिट बुक कर दिया या फिर आपने बाय नहीं किया, आपने मिस कर दिया, तो एग्जैक्टली उसी प्राइस पे आप बाय कर सकते या फिर आप इस स्टॉक को बाय कर सकते। इसमें ऑलरेडी ट्रेंड लाइन ब्रेक हो चुका है, फिर भी मैं आपको बाय करने की सलाह दे रहा हूँ क्योंकि I really feel कि यहाँ पे एक चीज़ है जिसके वजह से मुझे लगता है कि एक बाउंस आएगा। चार्ट वीक है, ये तो हो सकता है थोड़ा और नीचे जाए, लेकिन ये मुझे लगता है कि पहले एक बाउंस आएगा और अगर नीचे जाना भी है तो पहले ये नीचे जाने से पहले एक बाउंस देगा, उसके बाद नीचे जाएगा। चार्ट देख के आपको लगेगा कि क्या ये स्टॉक दे दिया, ये तो ऑलरेडी गिर रहा है, ऑलरेडी इसमें वीकनेस है। लेकिन सिंपल बात है दोस्तों, जिस जिन दोस्तों ने मुझे आज तक कभी धोखा नहीं दिया, वही मेरे दोस्त मुझे बता रहे हैं कि ये अगर नीचे जाना भी है तो भी पहले ये बाउंस देगा, उसके बाद ये नीचे जाएगा। पहला दोस्त का नाम है बॉलिंजर बैंड, जो आप यहाँ पे देख रहे हो कि ये वीकली चार्ट है, ये पाँच या दस मिनट का चार्ट नहीं है और weekly candle completely Bollinger band के बाहर बना हुआ है। दूसरी बात मुझे यहाँ पे ये दिख रही है कि यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इसका जो आर एस आई वीकली चार्ट में ये लगभग बीस इक्कीस के आसपास आ चुका है, लेकिन अगर मैं डेली कैंडल की बात करूँ तो डेली में मुझे इसका जो आर एस आई है ये फोर्टीन के आसपास लग रहा है। तो डेली चार्ट में चौदह पे जब आर एस आई गया था तब अदानी सोलह सौ पे था और वहीं से हमने चार सौ पाँच सौ पॉइंट का बाउंस देखा। मैं यहाँ पे एटलीस्ट टेन परसेंट या फाइव परसेंट का टारगेट रखता हूँ अगर आपको यहाँ पे बाय करना है, लेकिन जैसा मैंने कहा फाइव परसेंट से ऊपर आपका कैपिटल नहीं होना चाहिए।
परसिस्टेंट की बात करते करते मैं थक गया हूँ, जेंसर टेक की जेंसर टेक की बात करते करते मैं थक गया हूँ, क्योंकि ये इस तरह के स्टॉक है जो आपको कभी बेचने ही नहीं चाहिए, उस तरह का पैटर्न इनमें बना हुआ है। और यहाँ से अगर आप देखोगे तो जो पोल एंड फ्लैग का पैटर्न इसमें बना हुआ है, मेरा ये मानना है दोस्तों कि इसके जो टारगेट निकल के आते हैं ये बहुत बड़े, यहाँ से कम से कम तीन से चार हज़ार तक के भी टारगेट आपको दिखेंगे। लेकिन यहाँ से ये ब्रेकआउट जो है हो सकता है ये एक बार रिटेस्ट हो सकता है, थोड़ा नीचे आ जाए और वहाँ पे आप बाय कर सकते हैं। जेंसर टेक की बात करते करते तो मैं मैं आपको बोर कर रहा हूँ, ये, ये कह सकता हूँ, क्योंकि यहाँ पे एक क्लियर कट रिवर्सल है। और ये मैंने 238, 240 पे दिया था जब हमने पिछला वीडियो बनाया था, अभी ये पहुँच गया 262 पे। मेरा ये मानना है इसमें ईजी टारगेट है मेरा, ईजी जो 300 310 तक आता है, लेकिन उसके ऊपर भी हम जा सकते हैं। तो ये पिछले स्टॉक्स की बात थी। अब बात करते हैं निफ्टी के बारे में। दोस्तों पिछले बार मैंने आपको सिर्फ एक लेवल दिया था, मैंने छोटे लेवल्स आपको नहीं दिए थे जो मैं हमेशा आपको देता हूँ। मैंने कहा था कि 700 पॉइंट का मेरा टारगेट है, 700 का, जहाँ पे अगर ये लेवल ब्रेक हो जाते तो। उसकी वजह ये दोस्तों कि छोटे लेवल में आपको इसलिए नहीं दे रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे मार्केट बहुत ज़्यादा स्क्वीज़ हो, हो गया है, इसमें कोई मूवमेंट नहीं है, ये कंप्लीट रेंज बाउंड हो, हो चुका है। और जहाँ पे आप मान लीजिए कोई सी या पी बाय करते हो तो आपको इमीडिएटली प्रॉफिट बुक करना होगा अगर आप ऑप्शन बायर है तो, वरना वो मार्केट कंसोलिडेट होता रहेगा, रेंज बाउंड मूवमेंट करता रहेगा और प्रीमियम इरोजन होता रहेगा। इसलिए मैंने छोटे लेवल आपको नहीं दिए थे। मेरा मानना यही था कि आपको बड़े लेवल के लिए प्ले करना चाहिए जो आपको बहुत बड़ा रिटर्न देगा, पेशेंस टेस्ट करेगा लेकिन बहुत बड़ा रिटर्न देगा। अगर मैं एग्जांपल के तौर पे बताऊं तो सत्रह सात सौ का लेवल जब पहली बार टूटा था तो हम तीन चार वीक से उसका इंतज़ार कर रहे थे, लेकिन जब टूटा तो इंट्राडे में ही मार्केट ने 200 से 250 पॉइंट दे दिए, यानी निफ्टी ने, तो वहीं पे आपका पैसा जो है वो बड़े आसानी से डबल हो गया। तो यही लेवल मैं आपको यहाँ पे भी दे रहा हूँ, 17,650 का लेवल अगर कंफर्टेबली ब्रेक हो जाता है 17,650, तो मेरा ये मानना है कि हम वहाँ से 17,000 तक भी जा सकते हैं बड़े आसानी से। लेकिन 18,100 का अगर हम तोड़ते, ये वाला लेवल जो मैं यहाँ पे दिया है, 18,100 का लेवल अगर हमने तोड़ा तो हम 18,300 पे चले जाएंगे और उसे अगर ब्रेक करते तो फिर हम ऑल टाइम हाई के पास जाएंगे। तो मान लीजिए अगर हम 18,300 तक जाते तो हो सकता है वहाँ पे थोड़ा कंसोलिडेट करेंगे तो टारगेट जो है वो इंटैक्ट रहेगा, लेकिन 200, 300, 400 पॉइंट अगर मिलते हैं निफ्टी में तो वो भी कोई बुरा टारगेट नहीं है। हो सकता है कभी 700 की जगह 1000 पॉइंट भी आपको मिल जाएंगे, कभी 300, 400 मिल जाएंगे, लेकिन आपको एक मोमेंटम मिलेगा, एक बड़ा मूवमेंट मिलेगा। और ये उसके लिए जो लेवल है वो है ये। अब इसके पीछे का लॉजिक भी मैं आपको बता दूं तो ये अगर मैं इस चार्ट को जूम करूं, पूरे चार्ट को हमने इग्नोर किया हुआ है, सिर्फ इसको मैंने जूम किया है, तो आप देखोगे कि इसके बीच में हमारा जो मूवमेंट है वो थोड़ा सा स्क्वीज़ हो गया है, तो हम छोटे मूवमेंट पे आ चुके हैं और यहीं से ये कोशिश कर रहा है यहाँ पे सस्टेन करने का। अगर ये यहाँ पे सस्टेन करता है तो ही आपको एक अपसाइड दिखेगा। अगर मान लीजिए यहाँ पे हम सस्टेन नहीं होते हो सकता है हम इस डोजी कैंडल का लो ब्रेक कर देते हैं और यहाँ पे सस्टेन होते हैं ये नीचे, तो हो सकता है ये ट्रेंड लाइन ब्रेक हो जाएगा और हम सत्रह हज़ार पे चले जाएंगे। एज सिंपल एज that. लेकिन मुझे लगता है ये कंसोलिडेशन और भी आगे जारी रहेगा और हो सकता है यहाँ पे आपको थोड़ा और पेशेंस टेस्ट करना पड़ेगा। ये ऊपर कंसोलिडेट होता है तो ये एक पॉजिटिव होगा बुल्स के लिए। अगर यहाँ से हम डोजी का लो ब्रेक कर देते और यहाँ पे कंसोलिडेट करते तो ये पॉजिटिव होगा बेयर्स के लिए। तो इतनी सिंपल बात है दोस्तों। लेकिन अभी के लिए मेरा ये मानना है कि छोटे टारगेट के लिए प्ले करने से अच्छा कि आप बड़े टारगेट के लिए वेट करो। जब भी मार्केट ब्रेकआउट देगा तब आपका बहुत ज़्यादा पैसा बनेगा और वो पेशेंस वर्थ भी होगा। चार्ट की अगर मैं बात करूँ तो बहुत जल्द आपको एक ब्रेकआउट मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये था रेजिस्टेंस, ये भी रेजिस्टेंस, यहाँ पे भी रेजिस्टेंस और वही अब बन गया है स्ट्रॉन्ग सपोर्ट। तो फिलहाल हम बुल्स के फेवर में, और हो सकता है हम यहाँ से थोड़ा ऊपर भी जाएंगे, लेकिन कंसोलिडेट करते करते जाने से अच्छा है एक मोमेंटम चाहिए जो आपको मिलेगा अठारह एक सौ के ऊपर, और वो इमीडिएटली मुझे लगता है डेढ़ सौ से दो सौ पॉइंट का मोमेंटम आपको मिल जाएगा अगर हम वहाँ पे जाते तो। बैंक निफ्टी की अगर मैं बात करूँ तो कप एंड हैंडल का पैटर्न था, उसको काइंड ऑफ इसने ब्रेक भी किया था, लेकिन जैसा मैंने पहले भी कहा था कि सबसे अगर ज़्यादा कोई है जो पैटर्न को बड़ा वोलेटाइल तरीके से टारगेट हिट करता है या फिर पैटर्न को निगेट करता है और काफ़ी कंफ्यूज भी करता है, तो वो है निफ्टी और बैंक निफ्टी। क्योंकि इनमें अगर कोई पैटर्न बनता है, किसी स्टॉक में बनता है, तो इमीडिएटली आपको टारगेट या स्टॉप लॉस हिट होते हुए दिखेगा। बैंक निफ्टी जो है वो इतना ज़्यादा ट्रेड हो रहा है और पूरा उसमें इतने सारे स्टॉक से इतनी ज़्यादा वोलेटिलिटी है, तो वो सब आपको यहाँ पे देखने को मिल रही है। यहाँ पे इस जोन में कभी आपको लगेगा कि इसने ब्रेकडाउन दे दिया, कभी इसको आपको लगेगा कि इसमें बाउंस आ गया। तो मेरा एक सिंपल लॉजिक है दोस्तों कि बेटर यही होगा कि आप यहाँ पे भी छोटे रेंज पे खेलने से अच्छा बड़े रेंज के लिए प्ले करें। और दोस्तों ये रेंज जब मैं आपको देता हूँ तो ये सुनने में बड़ा आसान लगता है कि 700 पॉइंट मिलेंगे, 1000 पॉइंट मिलेंगे, लेकिन जो लोग उस लेवल के लिए वेट करते उनका ही टारगेट हिट होता है। तब तक आपको अपना कैपिटल बचा के रखना है, आपको ओवर ट्रेडिंग नहीं करना है। दोस्तों 1000 पॉइंट का टारगेट है, एटलीस्ट 1000 पॉइंट का। अगर हम इन दोनों में से किसी लेवल को ब्रेक करते, बयालीस हज़ार पचास को अगर हम ब्रेक करते हैं, तो मैं इसको आपको जूम करके थोड़ा सा समझा देता हूँ कि यहाँ से हम ये जो ऊपर का रेड कलर का ट्रेंड लाइन है वहाँ तक हम आ सकते हैं। तो यहाँ पे अगर हम इसको ब्रेक करते हैं तो हम यहाँ तक आ सकते हैं। तो हो सकता है बयालीस पाँच सौ, बयालीस छः सौ तक हम जाए, लेकिन उसके ऊपर अगर हम जाते हैं तो फिर हम पूरा मैदान खुला है, फिर वहाँ से हम और भी ऊपर चले जाएंगे। लेकिन मान लीजिए कि यहाँ से हम इस ट्रेंड लाइन के, जो ये ट्रेंड लाइन आप देख रहे हैं, यानी नेक लाइन इस कप एंड हैंडल के पैटर्न का ये वाला, अगर हम इसको ब्रेक कर देते तो मेरा ये मानना है कि पहले हमने जो लो लगाया था उसके हम नज़दीक जा सकते हैं, यानी यहाँ तक।
तो इसलिए मैंने आपको ये टारगेट दिया हुआ है। टारगेट बड़े रहेंगे दोस्तों, छोटे नहीं होंगे, लेकिन आपको उसके लिए वेट करना पड़ेगा। थाउजेंड पॉइंट का टारगेट है बयालीस हज़ार पचास या चालीस नौ सौ, यानी यहाँ से अगर हम उस रेंज को ब्रेक करते हैं जिस रेंज में हम फंसे हुए, तो फिर मेरा ये मानना है कि पूरा इतना मूवमेंट आएगा आपके सामने कि आप मतलब जो कहते हैं कि आपका पेशेंस जो है वो पूरा वर्थ होगा अगर आप वहाँ पे ब्रेक होने का इंतज़ार करते हो। अभी के लिए अगर मैं आपको समरी में बताऊँ तो निफ्टी और बैंक निफ्टी में दोनों में मुझे वो बुल्स के फेवर में लग रहे हैं, क्योंकि अपने सपोर्ट को होल्ड कर रहे, एक बेस बना रहे, एक फॉर्मेशन बना रहे और सस्टेन कर रहे। और जब एस जी एक्स निफ्टी या यूएस मार्केट भी डाउन होता है वही वहाँ पे भी ये सस्टेन कर रहे हैं। और जो क्वार्टरली रिजल्ट मैंने देखे खास करके बैंक्स के, एस बी आई हो या आई सी आई सी आई, तो मेरा ये मानना है कि यहाँ पे आपको एक पॉजिटिव साइन देखने को मिलेगा अगर हम सपोर्ट को होल्ड करते हैं। लेकिन एज ऑप्शन ट्रेडर आपको वेट करना होगा कि वो रेंज ब्रेक हो जाए। दोस्तों जेंसार टेक मैंने आपको दिया हुआ है, परसिस्टेंट आपको दिया हुआ है। अगर आपने प्रॉफिट बुक कर दिया तो फिर मेरे पास एक और स्टॉक है आपके लिए, लेकिन आपको ध्यान से सुनना है, आपको इस स्टॉक पे अभी बाय नहीं करना है इस प्राइस पे, क्योंकि ये आ चुका है उसी लेवल पे जहाँ पे ये पहले था। ये देखिए, और यहीं पे हमने इसको गिरते हुए देखा था। अभी तो साइन बड़ा पॉजिटिव है, कैंडल्स बड़े अच्छे बन रहे हैं, कोई भी गिरावट नहीं है, और यहाँ पे हो सकता है थोड़ा कंसोलिडेट भी करे। लेकिन दिक्कत की बात यह कि डेली चार्ट में इसका जो आर एस आई है वो 81 पे गया है, 72 पे वीकली चार्ट में इसका आर एस आई 81 पे गया है, तो ये मुझे थोड़ा दिक्कत लग रहा है। दूसरी बात यह कि ये, ये जो अभी जो कैंडल बना हुआ है ये बॉलिंजर बैंड के बाहर है, तो अभी के लिए मुझे ऐसा लगता है कि थोड़ा सा आपको यहाँ पे कंसोलिडेशन देखने को मिलेगा। मान लीजिए अगर गिरावट आ जाती है और हमारा गणित फेल हो जाता है, तो इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ कि यहाँ पे थोड़ा सा वेट कर लीजिए और उसके बाद आपको बाय करना है, क्योंकि यहाँ पे मेरा ये मानना है कि अगर हमने इस लेवल को क्रॉस कर दिया तो एटलीस्ट 50% तक का टारगेट आपको यहाँ पे मिलेगा एटलीस्ट। और ये मैं क्यों कह रहा हूँ उसका भी चार्ट मैं आपको दिखाता हूँ। दोस्तों ये जो चार्ट आप देख रहे हैं ये है, इसका मैंने पहले भी एनालिसिस किया था, ये मैंने दिया था आपको लगभग मुझे लगता है 110 के आसपास, लेकिन आज एक बड़ा रीज़न है मेरे पास जिसकी वजह से मैं आपको ये दे रहा हूँ। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो ये ट्रेंड लाइन अगर मैं ड्रॉ करूँ तो ये देखिए, इस ट्रेंड लाइन में ये लेवल जो आप देख रहे हैं ये आता है, और इसको मैं थोड़ा सा और ऊपर लेके जाता हूँ ये। तो अभी के लिए हम यहाँ पे बॉटम टॉप पे तो नहीं गए, इस ट्रेंड लाइन को टच नहीं किया, लेकिन 2007 के आसपास हम यहाँ पे थे, उसके बाद 2010, उसके बाद यहाँ पे हमने इसको टच किया था, एक छोटा सा स्पाइक आपको दिख रहा है वो आता है 2017 में, उसके बाद 2021 में हमने इसको क्रॉस किया था, और अभी अगर आप देखोगे तो 2023 में हमने इसे क्रॉस किया हुआ है। तो मेरा ये मानना है कि अगर मैं टारगेट्स की बात करूँ तो मुझे लगता है कि एक सौ साठ, एक सौ सत्तर तक का टारगेट आपको यहाँ पे मिलेगा। अगर हम इसे ब्रेक करते हैं तो आप यहाँ पे हम जाते हुए देख सकते हैं 215 पे। तो मेरा ये मानना है कि अगर ये इतना बड़ा ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट है और जिंदाल सौ जैसा स्टॉक है जिसके फंडामेंटल भी बहुत अच्छे, तो इसको सिर्फ एक ट्रिगर की ज़रूरत होगी जहाँ से ये वन वे आपको ऊपर जाता हुआ दिखेगा। लेकिन अभी इसको बाय नहीं करना है, आपको बाय करना है one thirty, one thirty, one twenty five, one thirty के आसपास, जो आपका सेकंड बाय होगा। अगर आपको बड़े टारगेट के लिए जाना है तो आप अपने स्टॉप लॉस को थोड़ा वाइड रख सकते हो और इसमें बाइंग कर सकते हो। ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट जो है दोस्तों, उसके चक्कर में आपको अभी बाय नहीं करना है, मैं आपको बार बार कह रहा हूँ, आपको डिप का वेट करना है। दूसरा एक स्टॉक मेरे नज़र में है दोस्तों, और मेरा ये मानना है कि अगर आप इसमें बाइंग कर रहे हो तो फिर आपको इसमें एसआईपी करना होगा। ये उस तरह का स्टॉक है दोस्तों, it's one of the gem, और ये स्टॉक आपको इतने बेहतरीन प्राइस पे मिल रहा है। लेकिन इसमें दिक्कत ये दोस्तों कि उतना बड़ा स्ट्रॉन्ग रिवर्सल नहीं है जितना हमें लग रहा है, क्योंकि यहाँ पे ट्रेंड लाइन पे हमने बाउंस तो आते हुए देखा है। अगर आप देखोगे तो ये था पहले रेजिस्टेंस 2019 में, वहाँ पे हमने सपोर्ट लिया, उसके नज़दीक आ गए, फिर यहाँ पे हमने सपोर्ट लिया और आज दोबारा हम यहाँ पे सपोर्ट ले रहे हैं। तो हो सकता है तीन हज़ार, तीन हज़ार दो सौ तक आप, आपको ये स्टॉक जाते हुए दिखेगा। लेकिन इसको 3000 का लेवल जो है वो अगर ये क्रॉस करता है तो फिर मैं कहूँगा कि इसमें बुल जो है वो कम्प्लीटली वापस आ चुका है। लेकिन एशियन पेंट आपको इतने अट्रैक्टिव प्राइस पे अगर मिल रहा हो तो मेरा ये मानना है कि मौका हाथ से छूटना नहीं चाहिए। ये एक उस तरह का स्टॉक है दोस्तों जो मेरा वन ऑफ द फेवरेट है और ये मेरे पास एसआईपी में भी है। ये मेरी तरफ से डिस्क्लेमर है आपके लिए, लेकिन अगर आप बाय करना चाहते हो तो एसआईपी में बाय कीजिए। कुछ ऐसे स्टॉक भी है दोस्तों जो मैंने आपको दिए थे जिसमें मोनोपोली है, जिसमें भारत का भविष्य भी है। अगर आप देखोगे तो future investment ideas in India, जिसमें five G, electric vehicle, ethanol, renewable energy, उन सारे सेक्टर्स के जो फेवरेट स्टॉक्स है, one of the best stocks, वो मैंने आपको दिए हुए। तो ये इन्वेस्टमेंट का प्लेलिस्ट आपके सामने, उसके बाद जो ट्रेनिंग वीडियोज़ है वो भी आपके सामने, जिसमें आप अपने वीकेंड को प्रोडक्टिव बनाते हैं, जिसकी मैं हमेशा बात करता हूँ, R S I, Bollinger band, उन सब के बारे में आप देख सकते हैं, उसके स्ट्रेटेजी, उसके एग्जाम्पल, उसके लिमिटेशन, सब कुछ मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है। और ओवर ट्रेडिंग अगर अवॉइड करना है तो एग्जैक्टली क्या करना है ये भी मैंने आपके सामने रखा हुआ है। तो ये दो स्टॉक मैं आपको दे रहा हूँ। उसके साथ साथ जाते जाते मैं आपको एक और बोनस स्टॉक दूंगा, लेकिन आपको इस वीडियो को शेयर भी करना है। और ये जो प्लेलिस्ट मैंने आपको दिया हुआ है, ये सारे चीज़ें जो दोस्तों ये बहुत कम जगह पे आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगी जो आपके सामने। तो मैं चाहता हूँ कि एक बार आप इसको देखिए और अगर पसंद आता है तो इसको शेयर ज़रूर कीजिए। दोस्तों ये जो स्टॉक है इसको छोटा एल टी कहा जाता है। ये एक्शन कंस्ट्रक्शन, बहुत लोगों को ये स्टॉक पता होगा। इस स्टॉक को हम बहुत पहले से रिकमेंड कर रहे हैं, दो सौ ढाई सौ से मैंने इसको रिकमेंड किया था, उसके बाद फिर से एक बड़ा फॉल आ गया था। सब लोग I T, I T C की बात कर रहे थे जो इस रेंज में था जहाँ पे एस था, और I T C भी भागा है वहाँ से और ये स्टॉक भी आपको भागते हुए दिख रहा है। तो 180 से I T C पहुँच गया 374 और वहीं से आपको ये स्टॉक भी जाते हुए दिखेगा लगभग 370 पे। अभी के लिए मुझे इसमें लगता है इसमें एक फ्रेश ब्रेकआउट है, 350 340 को ये रिटेस्ट कर सकता है, लेकिन ये स्टॉक उस तरह का स्टॉक है दोस्तों जो आपके पोर्टफोलियो में होना ही चाहिए।
और अभी अगर आप देखोगे तो मुझे लगता है कि पिछला जो स्विंग हाई इसने लगाया था 2018 में, उसको बड़े आसानी से तोड़ दिया है। तो हो सकता है यहाँ पे 350, 340 पे आपको आते हुए दिखे डिप और वहाँ पे आपको इसको बाय करना है। अगेन जिंदाल सॉ, एशियन पेंट और एस जैसे स्टॉक को आपको एसआईपी में डालना है दोस्तों। वन वे भी आप बाय कर सकते हो, लेकिन मेरा ये मानना है कि जो मैं फॉलो कर रहा हूँ पर्सनली, एसआईपी में बाय करेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि ऐसे स्टॉक जो है ये लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करने चाहिए। और सही डिप में अगर आपको, सही में अगर आपको कोई डिप मिलता है बिकॉज ऑफ अदानी या कोई और न्यूज़, कोई भी नेगेटिव न्यूज़ जिसकी वजह से निफ्टी में फॉल आता है, तो ये तीन स्टॉक को बाय करने के आपके पास बेहतरीन मौका है। और भी ज़्यादा आपके पास कैपिटल है तो कुछ आईटी स्टॉक मैंने आपको दिए, वहाँ पे आप बाइंग कर सकते हैं। So that's it for today. Thank you so much guys and thank you for your time.